हमारे aquarium हॉबी में थोड़ा बहुत साइंस की जानकारी इंपॉर्टेंट है। स्कूल में, कॉलेज में मैं उतना ग्रेट साइंस स्टूडेंट कुछ था नहीं, एंड बट हॉबी में आके वो साइंस की तरफ इंटरेस्ट बढ़ने लगा, because वो जानकारी मेरे फिश को जिंदा रख सकती थी। एंड आज मेरे वो स्कूल और कॉलेज के प्रोफेसर्स वगैरह जो है, आज भी मैं टच में हूं, वो अमेज्ड है कि मैं इतना साइंस सीख गया। जब किसी चीज की तरफ पैशन बढ़ता है ना, जो हॉबी की तरफ पैशनेट हो तो आप सीखने लगते हो और जानकारी कलेक्ट करने लगते हो एंड उसको यूज भी करते हो, because it's important ना, फिश जिंदा रखना इंपॉर्टेंट है। सो, आज ये जो हमने bacteria यूज किया था, वाटर केयर का bacteria पैक, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। क्या हुआ, वाटर क्लियर हुआ कि नहीं, क्या और करना है हमारा सात दिन का साइक्लिंग पीरियड के लिए, और सात दिन का साइक्लिंग पीरियड इंप्रूव करने के लिए क्या करना है, बेयर बॉटम में bacteria ज्यादा कॉलोनाइज होने के लिए क्या करना है, ये सब इस वीडियो में है। देखते रहो, आखिर तक देखो। ट्यूसडे को हमने यहां पे फिल्टर में मीडिया डाला था और पानी में वाटर केयर प्लस हमारा ए पी आई का डाला था, एंड आपने वो वीडियो देखा था। वही दिन हमने यहां पे सुपर फोर भी डाला, बट वो वीडियो में मिस हो गया, कट हो गया, you know some technical issue, no worries. यहां पे सुपर फोर था, यहां पे वाटर केयर ए पी आई का वाटर केयर था। पानी पूरा गंदा हुआ था, आपने देखा। चार दिन बाद, that is Tuesday, Wednesday, Thursday, आज फ्राइडे है, चार दिन बाद ये पानी पूरा क्लियर हुआ है, पूरा नहीं, एक अस्सी परसेंट क्लियर हुआ है। ओके, इसका मैं रीजनिंग बताता हूं। एंड अभी चार ही दिन हुआ है, तीन दिन और है साइकिलिंग का, तो अभी हमें क्या करना है ताकि सात दिन में पूरा साइकिल हो जाए टैंक एंड हमारे फिश के लिए रेडी हो। ओके, चलो पॉइंट नंबर वन, यहां पे हमने सिंपल सा regular hang on back filters use किया ये टैंक के लिए, तो थोड़ा समय लगता है वो पूरा क्लियर होने के लिए। अगर आपने कैनिस्टर फिल्टर यूज किया होता या कोई और पावरफुल फिल्टर यूज किया होता तो पानी जल्दी क्लियर हो जाता। Okay, but it's not that important, clear हुआ नहीं हुआ not important, वो सात दिन में होने ही वाला है, कोई भी फिल्टर यूज करो। ओके, बट ये टैंक के अंदर हो क्या रहा है, that is the most important thing. पहला ऑब्जर्वेशन आता है कि ये नीचे का जो डस्ट है, टैंक के नीचे जो डस्ट है, ये हमारा कार्बन, bacteria वगैरह वगैरह जो भी हमने डाला था वो सब नीचे अभी भी है। नाउ हमारा अगर planted aquarium होता तो ये डस्ट पूरा सॉइल के अंदर चला जाता और हमें दिखता नहीं। ओके, एंड सॉइल के नीचे जो पावर सैंड हम लोग डालते हैं planted aquarium में, उसमें चला जाता। Okay, and bacteria colonisation start हो जाता। अगर हमारे पास रिवर सैंड या ग्रेवल होता टैंक में नीचे तो सेम वही होने वाला था। बेयर बॉटम टैंक में एक हल्का सा इश्यू है। ओके, बेयर बॉटम टैंक में पूरा सा ये bacteria फिल्टर में जाता नहीं है और bacteria बच जाता है, और हमें क्या करना है आगे आपको देखना पड़ेगा। bacteria हम लोग डालते क्यों हैं? Because हमें अमोनिया को तोड़ना है। नाउ मैं ये साइंस बहुत सिंपल तरीके से समझाने वाला हूं ताकि आपको इजी हो समझो। अमोनिया यहां पे दो तरीके के होते हैं, एक एन एच फोर, दूसरा N H three, ionized, non ionized. So N H four उतना डेंजरस नहीं है जितना एन एच थ्री है। ओके, now मैं डिटेल में नहीं जाने वाला हूं, डिटेल अगर देखना है तो अगले मंडे का वीडियो देखो, डॉक्टर सुबिन का वीडियो अमोनिया पे है, उसमें पूरा डिटेल आपको मिलेगा, फुल टेक्निकल मिलेगा, उसमें देख लेना। तो यहां पे हमारे पास दो है, N H three, N H four. Okay, क्या होता है, bacteria जो है उसमें भी दो तरीके के हैं, एक एरोबिक bacteria एंड एक एनारोबिक bacteria. एरोबिक bacteria मतलब एयर, ए I R, ये याद रखो, air is aerobic, air, air मतलब ऑक्सीजन, जहां पे ऑक्सीजन ज्यादा है वहां पे एरोबिक bacteria है, जहां पे ऑक्सीजन कम है सॉइल के नीचे वहां पे ऑक्सीजन कम है, एनारोबिक bacteria है। तो एरोबिक bacteria फिल्टर में गया, ये अमोनिया पे उतना असरदार नहीं है। एनारोबिक bacteria असली मैजिक करता है, इसलिए हम बोलते हैं सॉइल के नीचे पावर सैंड डालो। पावर सैंड में एनारोबिक bacteria कॉलोनाइज करेगा, because power sand भी मीडिया जैसा ही है। जब वो पावर सैंड में एनारोबिक bacteria कॉलोनाइज करेगा तो आपका एन एच थ्री टूटने लगेगा, तो वो एन एच थ्री को तोड़ के नाइट्राइट बनाता है, एंड नाइट्राइट जो है नाइट्रेट बनता है, अगेन एनारोबिक bacteria के वजह से। नाइट्रेट हमारे प्लांट्स यूज करते हैं।
इसको हम बोलते हैं नाइट्रोजन साइकिल। planted aquarium में because power sand है, नीचे सॉइल है, ये होने लगता है ऑटोमेटिकली। ग्रेवल या रिवर स्टोन वाले aquarium में ये होने लगता है to an extent, because gravel है और जगह है उनको बिना ऑक्सीजन का, मतलब लो फ्लो, वाटर फ्लो कम है वहां पे, वो अच्छा कॉलोनाइज करते हैं। तो ग्रेवल या रिवर सैंड वाले टैंक में हो रहा है। इसमें हमारे पास नीचे कोई ग्रेवल नहीं है, ऐसा कोई जगह नहीं है जहां पे ऑक्सीजन कम हो, because already filter है। नहीं तो आप क्या करोगे, स्पॉन्ज फिल्टर डालोगे, ऑक्सीजन जा रहा है तो पानी मूवमेंट, हाई ऑक्सीजन वाटर। तो इसके लिए क्या करना है, सिंपल ट्रिक है। ये कोई भी स्पॉन्ज, ओके, आपका फिल्टर स्पॉन्ज, कोई भी स्पॉन्ज, आप क्या करोगे, टैंक में ऐसे नीचे सुला दोगे ना, ये स्पॉन्ज ना फ्लोट हो सकता है। क्या करेंगे, एक हल्का सा छोटा सा पत्थर रख देंगे, स्पॉन्ज अपने जगह में बैठा रहेगा, कोने में पीछे में रख दो, ठीक है। ये क्या करता है, वो स्पॉन्ज के अंदर फ्लो कम है, ठीक है, मतलब ऑक्सीजन कम हुआ तो एनारोबिक या नॉन एरोबिक एनारोबिक bacteria उसमें रह जाता है। एंड आपका ये जो बेयर बॉटम टैंक्स मस्त हो जाता है। दोनों तरीके का bacteria यूज होता है या दोनों तरीके के bacteria कॉलोनाइज होता है, use is a wrong word, colonize होता है एंड दोनों तरीके के अमोनिया टूटता है। नो, अमोनिया के बारे में बात कर लिया, लेकिन अमोनिया आएगा कैसे? यहां पे तो फिश है नहीं, वहां पे आपका फिश फूड काम करता है, करेक्ट। तो पहला दिन यूजुअली साइक्लिंग का पहला दिन bacteria पैक डाला, फूड भी थोड़ा छोटा छोटा एक पिंच डाल दिया, काम हो जाता है। बट मैंने आपको ये दिखाना था, पहले वाटर क्लियर होते हुए दिखाना था, ओके। तो आज चौथा दिन हम लोग क्या करेंगे, एक पिंच, एक चिटकी, यहां पे थोड़ा, यहां पे थोड़ा, एक ही चिटकी मैंने दोनों टैंक में डाल दिया, इससे ज्यादा नहीं चाहिए। तो ये फिश फूड क्या करेगा, ऑर्गेनिक मैटर है, डिकम्पोज होगा, डिकम्पोज होगा तो मतलब अमोनिया बिल्डअप होगा, अमोनिया बिल्डअप होगा तो bacteria ज्यादा अच्छा काम करेगा एंड आपका नाइट्रोजन साइकिल कंप्लीट होगा। तो ये था नाइट्रोजन साइकिल। साइक्लिंग का मतलब नाइट्रोजन साइकिल को कंप्लीट करना। साइक्लिंग the aquarium हम लोग लूज टर्म्स, आसान टर्म्स में, आसान भाषा में बताते हैं। असलियत क्या हो रहा है, नाइट्रोजन साइकिल कंप्लीट हो रहा है। मतलब bacteria डाला, अमोनिया जनरेट किया, ओके, अमोनिया को तोड़ा एंड नाइट्राइट को तोड़ के नाइट्रेट बनाना नाइट्रोजन साइकिल है। नाउ यहां पे हम लोग अमोनिया जनरेट कर रहे हैं because यहां पे फिश नहीं है, बट अगर आपका फिश है तो आप ऑलरेडी फिश फूड डाल रहे हो फिश के लिए, एक दो सब कर रहा है फिश, ठीक है। प्लांट्स हुआ तो डेड डीके मैटर, ये सब जनरेट करते हैं अमोनिया को। एंड आपका नाइट्रोजन साइकिल कंप्लीट होने के लिए आपको चाहिए अच्छा सा फिल्टर, अच्छा सा biomedia and very very good bacteria. Now bacteria से याद आया, अगर ये टैंक आप देखोगे तो यहां पे सिर्फ ब्लैकिश कलर का कार्बन बचा है, बट अगर ये टैंक आप देखोगे थोड़ा ब्राउनिश कलर का bacteria भी बचा है। ये एक रीजन है एपीआई वाटर केयर में सिर्फ थर्टी टाइप्स के bacteria है, because वो बस है, उसमें एरोबिक भी है, एनारोबिक भी है। यहां पे हंड्रेड टाइप्स bacteria है एंड कुछ कुछ bacteria not very important, at least हमारे साइंटिस्ट लोग, डॉक्टर सुबिन को लगता है कि not important. अब हम लोग क्या है, बस हॉबीज लोग है, इतना साइंस नहीं आता है, हाँ बोल के चुप हो जाते हैं, डालते हैं, पानी साफ रखते हैं, एंजॉय करते हैं, बस। साइंस में वो लोग अपना दिमाग खराब करने दो, हम लोग को क्या है, पानी साफ रखने से मतलब है ना, पानी साफ रखते हैं। अगर आप बेयर बॉटम टैंक में अच्छे से एनारोबिक bacteria जनरेट करना चाहते हो तो सिंपल ये वाला फिल्टर निकालो, एक कैनिस्टर फिल्टर डाल दो, आपका प्रॉब्लम सॉल्व। तो कैनिस्टर फिल्टर में पानी का बहाव कम रहता है, तो वहां पे एनारोबिक bacteria जनरेट हो जाता है एंड आपका अमोनिया टूटता है। हम लोग ऐसे ही नहीं बोलते कि अच्छा फिल्टर रखो, क्यों बोलते हैं? ये जो power filter, hang on back filter, ये सब टेम्पररी ऑप्शंस है। कैनिस्टर फिल्टर अच्छा ऑप्शन है, सम्प फिल्टर और भी अच्छा ऑप्शन है, बट सम्प फिल्टर के लिए मिनिमम छह फीट का टैंक चाहिए, मिनिमम, ओके, तब सम्प अच्छा काम करेगा। उससे छोटा जो है कैनिस्टर बेटर काम करता है। छोटे टैंक्स के लिए भी कैनिस्टर है। सी, अच्छे फिल्ट्रेशन लेने से, अच्छा bio media डालने से, अच्छा bacteria डालने से आपका aquarium का लाइफ, आपका फिश का लाइफ लंबा हो जाता है। और हमारा उद्देश्य वही है ना aquarium रखने में, कि अगर हम आज फिश लेके आते हैं तो हमारे साथ लंबा रहे। तो ये एक मौका है कि आप जाने कि आपका फिश को आप लॉन्ग लाइफ कैसे दे सके। So now bare bottom tank में अगर आप चाहो तो पाइप लगा के, साइफन पाइप लगा के नीचे का कचरा सब निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Okay, so now finally ये कैसे पता चलेगा कि हमारा टैंक साइकिल है कि नहीं? ठीक है ना, नजर से पता नहीं चलता है बस, ये एक चीज है, नजर से पता नहीं चलता है। हाँ, अगर अमोनिया ज्यादा है तो मिल्की हो जाएगा, हेजी हो जाएगा, ये बात मैं ऑलरेडी बोल चुका हूं आपको। तो यहां पे क्या करेंगे, ये ईशा का एक टेस्ट यूज करेंगे। नाउ ये सिंपल टेस्ट किट है, ईशा ब्रांड का है, और भी कोई ऐसा स्ट्रिप्स अगर मिलता है, जे बी एल वगैरह का, का भी मिलता है, आप वो यूज कर सकते हो। ये पानी में हम एक एक दस पंद्रह सेकेंड को रखेंगे एंड यहां पे क्या है ना, एक मिनट इसको ऐसे ही रख लो, keep it for one minute, ताकि ये डेवलप हो। ओके, ये जरूरी है, एक मिनट इसको हम रखेंगे एंड एक मिनट होने के बाद यहां पे उन्होंने वो कलर ग्रेडिंग दिया है टेस्टिंग के लिए, यहां पे रखेंगे और इसको टेस्ट करेंगे। अब इसको टेस्ट कैसे करेंगे, ये देखो, ये एन ओ थ्री, ये एन ओ टू, ये के एच, पी एच सब दिखा रहा है। हमें इंपॉर्टेंट है N O three and N O two. अगर यहां पे पिंक कलर आ जाता है तो तकलीफ है। मैं इसको थोड़ा घुमाता हूं ताकि आप ठीक से देख सको, और ये भी ऐसा मार्किंग के लिए रखता हूं, इसके ऊपर का दो जो है ये व्हाइट होना चाहिए, ठीक है। जितना पिंक है मतलब नाइट्रेट है, प्रॉब्लम है, नाइट्राइट है, प्रॉब्लम है, व्हाइट होना चाहिए। नो, मैंने ये सुपर फोर वाला टैंक में टेस्ट किया, चलो वाटर केयर वाला टैंक में टेस्ट करते हैं। सेम फॉर्मूला यहां पे रखा। सो, ये वाला हमारा ए पी आई का है, ये वाला हमारा वो सुपर फोर का है, ada का। अभी दोनों ऑलमोस्ट जीरो दिखा रहा है, बट ऑल्सो ये हमें याद रखना है कि हमने अभी अभी खाना डाला है, ठीक है, तो वो नाइट्रोजन साइकिल कैचअप या स्टार्ट नहीं हुआ है, अमोनिया बिल्डअप होगा तो पता चलेगा कि नाइट्रेट लेवल क्या है। तो सात दिन के बाद टेस्ट ऐसा करो जैसे मैंने अभी किया, ये दोनों जीरो जीरो होना चाहिए नाइट्रेट्स या नाइट्राइट्स। अगर वो जीरो है तो आपका टैंक साइकिल है, आप फिश डाल सकते हो। Now fish डालने के बाद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप वीकली वाटर चेंज करें। ये स्टैंडर्ड वाटर चेंज के लिए हम लोग बोलते ही है वीकली वीकली वाटर चेंज करो, तो वीकली वाटर चेंज करो ताकि जब आपका नाइट्रेट्स बढ़ जाए तो आप वाटर चेंज करोगे एंड आपका अमोनिया नहीं बढ़ेगा या टूट टूटेगा या जो भी है जैसा भी है, अगेन साइंस।
इंटरनेट में बहुत सारा जानकारी है, ये इंटरनेट वाले लोग बहुत समझदार है। और मैंने भी कहीं पे पढ़ा था कि पुराना टैंक का पानी डाल दो, पुराना टैंक का मीडिया लेके डाल दो, वो सब काम नहीं करता भाई साहब। वो सब टेम्पररी फिक्सेस है, temporary fixes are not good. So इसमें क्या होता है, वहां पे पुराना bacteria है, यहां पे आप डालोगे, उनको रिकॉलोनाइज करना पड़ता है। रिकॉलोनाइज मतलब फिर से फाइटिंग, नए bacteria, पुराने bacteria, कॉम्प्लिकेशन, एंड वो ठीक से कॉलोनाइज नहीं होता। एंड ये आउट ऑफ एक्सपीरियंस मैं बोल रहा हूं, बट मर्जी आपका, इंटरनेट की जाए। ओके, आपको अगर लगता है इंटरनेट करेक्ट है तो प्लीज गो अहेड, बट पुराना वाटर, पुराना मीडिया डालने से उतना हेल्प नहीं होता है। हाँ, अगर आपका पुराना टैंक आपने क्लोज कर दिया, मीडिया निकाल के आपने वॉश करके ड्राई किया, उसको आप रीयूज कर रहे हैं तो no problem. Okay, A P I biomedia, A D A बायोरियो, ये सब में पुराना मीडिया आप यूज कर सकते हो अगर आपने ड्राई करके नए से स्टार्ट किया तो। ओके, बट काफी सारे मीडिया आप यूज नहीं कर सकते। इसके लिए मेरा वाला वो मीडिया वाला वीडियो देखो, आपको डिटेल समझ में आएगा कि आप कौन सा मीडिया यूज करें, कौन सा यूज ना करें। तो चलो, मैं आशा करता हूं कि ये पार्ट, मतलब ये एक्चुअली सेकंड पार्ट है you know cycling का, इस पार्ट में आपने और ज्यादा जानकारी लिया है। आगे जाके हम planted aquarium में सुपर फोर या एपीआई वाटर केयर डालेंगे, वहां पे देखेंगे क्या होता है, और फिर you know gravel वाले aquarium में डालेंगे, देखेंगे क्या होता है। ये सब वीडियोस बन सकता है, बनाएंगे भी, क्यों नहीं बनाएंगे, बनाएंगे। एंड आप जानकारी लेते रहोगे और हमेशा मछली लाने से पहले टैंक को साइकिल करोगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, सो एज ऑलवेज मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो में भी आपने कुछ जाना, सीखा, देखा, आ, समझा, सीखा और क्या सब कुछ। एंड हमेशा की तरह मेरे तरफ से, असिस्टेंट डायरेक्टर पूजा मैडम की तरफ से, मेरे पूरे टीम की तरफ से आप सबको thank you, नमस्ते, खुदा हाफिज, शबा खैर एंड सत श्री अकाल। बहुत जल्दी मिलने वाले हैं भाई साहब नेक्स्ट वीक। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। मैंने एक्वास्केप किया एक छोटे लड़के के साथ, तीन चार साल के लड़के के साथ, और मैं वीडियो स्टार्ट किया था ये सोच के कि मैं उसको सिखाऊंगा, बट वो भाई साहब मुझे सिखा गए। वो वीडियो देखना है ना, तो नेक्स्ट वीक ट्यून इन रहो, सब्सक्राइब करो, एंजॉय करो, मजा लो। Bye bye, tata, sayonara, good night. Look at, look at, see, you don't, you don't look at anybody, okay? Either you look at me or you look at the camera.
Hmm?
Okay, when I'm talking to you, you look at me.
Hmm.
Okay, other times either you're looking at this or you're looking at the camera.
Hmm. One minute. I'm feeling a little.
Uh, you scratch, scratch.
I feel a little itchy sometimes.
Yeah. You itch and then we'll talk.
Hmm.
Okay.